आज मैं आपको फिर से एक लिटिल krishna की स्टोरी सुनाऊँगी। कंस बहुत क्रोधित हुआ क्योंकि पूतना का वध एक बालक ने किया, इसलिए उसने इस बार बकासुर को भेजा। और जैसे उसने बकासुर को भेजा वैसे ही बकासुर नदी के किनारे खड़ा हो गया। और krishna अपने दोस्तों के साथ आए और वहाँ पे उनके दोस्त घबरा गए और उन दोस्तों ने कहा कि कान्हा हाँ बहुत कितना बड़ा बगुला है, देखो तो। फिर कन्हैया जी ने कहा कि नहीं नहीं, ये कुछ नहीं करेगा, मैं, मैं इसके पास जाके देखता हूँ और देखना ही कुछ नहीं करेगा। ना उनके दोस्तों ने बहुत मना किया, लेकिन किसी ने कुछ नहीं, कान्हा जी ने कुछ नहीं मानी और वो गए बकासुर के ने हल्के हल्के से अपने हाथ से पैर छूने लगे उसके, और बकासुर देख नहीं पाया, इसलिए बकासुर ने कुछ नहीं किया। और कन्हैया जी ने फिर कहा कि देखा कुछ नहीं हुआ। वैसे ही, ही बग, उसके नज़र में कान्हा जी आ गए थे, इसलिए जो बकासुर था हाँ, उसने कान्हा जी को अपनी चोंच में बंद कर लिया। वैसे ही कान्हा जी उसकी चोंच तोड़ के बाहर आ गए।